नाकपुर शहर में थानेदारों सहित 20 पुलिस निरिक्षकों का हाल ही में तबादला किया था उनमें से कुछ जहां थे वहां काम नहीं करना चाहते थे और उनमें से कुछ ने संतोशनक धंग से काम नहीं किया नाकपुर के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने तबादला किया लेकिन सम्मंदित अधिकारियों को इसकी भनक तक नहीं लगी वाड़ी पियाई की बदली की गई और उनकी जगा प्रदीव रान्यवार को नियुक्त किया गया इससे पहले नाकपुर आयुक्त को सम्मंदित अधिकारियों को बुला कर मामले की जानकारी देनी चाहिए थी ताकि सम्मंदित अधिकारियों का मनोबल ना गिरे यह बहुत महत्पूर्ण है वाड़ी शहर में ऐसे कई मामले सामने आये हैं जिनमें संदेग्द हत्याओं ज लेकिन लोगों को न्याय दिलाने के लिए सावधान रहने वाले अधिकारियों का होना भी जरूरी है लोगों की समस्याओं के समधान के लिए अधिकारी दिन रात काम करते हैं ऐसा लगता है कि अधिकारियों के लिए मानसिक पीड़ा को सहकर अपने कर्तब्यों को पालन कर लेकिन ऐसा अच्छानक तबादला से उनका मनोबल गिराया जा रहा है वाली से इन्बीसियन न्यूस के लिए सौरप पाटिल की रिपोर्ट